ना हम इस वीडियो में chapter number system class ninth की एक्सरसाइज 1.6 करेंगे। तो अब पहले ना 1.6 एक्सरसाइज करने से पहले हमें कुछ फॉर्मूलाज जान लेना चाहिए। तो पहले हमें ए एम फॉर एग्जाम्पल हमें हमारे पास है फाइव और उसकी वैल्यू हमें दे रखी है फोर ठीक है? और बीच में ये है। अब इसका मतलब होता है इनटू ठीक है? और फिर हमें दे रखा है फाइव की पावर सिक्स सपोज़ हमें दे रखा है फाइव की पावर फोर इंटू में फाइव की पावर सिक्स तो अगर बीच में इंटू का साइन है और जो हमारी वैल्यूज़ हैं, अगर वो सेम है तो जो ऊपर की जो पावर्स होती हैं, वो प्लस हो जाती हैं। ठीक है तो हमारा आ जाएगा फाइव हम कॉमन ले लेंगे। ठीक है फाइव फाइव कॉमन और फोर प्लस में सिक्स ठीक है, वैसे ही हमारा एक फॉर्मूला है ए एम ए को हम नोट कर लेते हैं एफ़ आई से और एम मतलब फोर ए एम बीच में डॉट डॉट का मतलब इंटू और ए एन सपोज़ हम इसी एग्जांपल रख के चलते हैं, ठीक है? फाइव की पावर फोर फाइव की पावर फोर इंटू फाइव की पावर सिक्स वैसे ही ए की पावर एम इंटू में ए की power n is equal to a common और एम प्लस में एन ठीक है? वैसे ही हम दूसरा फॉर्मूला आप करते हैं। अब अगर हमें दे रखा है सपोज़ सपोज़ हमें दे रखा है फाइव ठीक है फाइव और ऊपर की पावर हमें दे रखी है सपोज़ टू और ये हमारा ब्रैकेट में है, और बाहर हमें एक और पावर दे रखी है सपोज़ सेवन ठीक है, अब दूसरा फॉर्मूला हमारा ये होगा A M bracket n is equal to a की पावर एम एन मतलब फाइव की पावर टू थी और बाहर सेवन तो फाइव हम ले लेंगे, ठीक है? और एम एन मतलब टू इंटू में सेवन ठीक है? तो टू इंटू में seven is equal to five की पावर फोर्टीन आ जाएगी, ठीक है? ये था हमारा दूसरा फॉर्मूला ये दूसरा और ये हमारा पहला, ठीक है? अब हम तीसरा फॉर्मूला करते हैं। अब अगर हमें सपोज़ हमें दे रखा है ट्वेंटी थ्री ठीक है, और इसकी पावर हमें दे रखी है टेन और हमें नीचे हमें दे रखा है ट्वेंटी थ्री और उसकी पावर हमें दे रखी है सेवन। अब हमें ये तो पता है कि अगर ये ब्रैकेट में ऐसे हो तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं। अगर ये ऐसे हो ऊपर नीचे तो इसमें हम, और हाँ हमें ये भी पता है कि अगर ये इंटू हो रहे हैं तो उनमें हम प्लस करते हैं। तो वैसे ही अगर ये डिवाइड हो रहे हैं तो इनकी पावर्स हम माइनस करते हैं। ठीक है तो ट्वेंटी थ्री हम कॉमन ले लेंगे। वैसे ही पहले वाले में हमने फाइव कॉमन लिया था, वैसे हम इसमें ट्वेंटी थ्री कॉमन ले लेंगे और ये हमारा आ जाएगा टेन माइनस में सेवन तो ये हमारा आ जाएगा ट्वेंटी थ्री की पावर थ्री। तो इसका फॉर्मूला हम लगाएँगे ए, ठीक है, ए की पावर एम अपॉन में ए की power n is equal to A m minus n. ठीक है, ये था हमारा तीसरा फॉर्मूला। अब फॉर एग्जाम्पल सेवन की पावर थ्री, बीच में डॉट है मतलब इनटू, और नाइन की पावर थ्री। अब हमने पढ़ा था कि अगर ये सेम हो तो ऊपर की पावर्स प्लस हो जाती हैं। अब इसमें क्या है, ये अलग है, ये अलग है, पर पावर्स सेम है, तो हम क्या करेंगे, हम ना इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री और पावर्स सेम है तो इसको हम कॉमन ले लेंगे, सिक्सटी थ्री की पावर थ्री। पहले में हमने इन, इन दोनों की वो सेम सेम थे और पावर्स अलग अलग थी, तो हम हमने इन दोनों को आ, क्या था, प्लस किया था। अब इसमें ये दोनों अलग हैं और ये सेम है, तो हम दोनों इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और ये कॉमन आ जाएंगे थ्री, तो इसका हमारा आंसर आ जाएगा सिक्सटी थ्री की पावर सिक्सटी थ्री। तो ये हमारा फॉर्मूला है ए एम बी एन, ठीक है, sorry m is equal to A B M, ठीक है, वही है, हमने लेट कर लिया सेवन की पावर थ्री, नाइन की पावर थ्री, ये अलग अलग है, ये सेम सेम है, तो हम दोनों इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, एम कॉमन आ गया। ठीक है, अब ना सपोज हम कुछ इनके एग्जाम्पल्स कर लेते हैं। ठीक है, अब सपोज हमने लिया सेवनटीन की पावर टू बीच में डॉट मतलब इंटू सेवनटीन की पावर माइनस फाइव। अब ये सेम सेम है, पर इनकी पावर्स अलग है तो इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा? फ़र्स्ट फॉर्मूला। ठीक है, हमारा फ़र्स्ट फॉर्मूला क्या था? ए की पावर एम डॉट ए की power n is equal to A m plus n. वैसे ही सेवनटीन कॉमन ले लिया, अब हम इन दोनों को प्लस करना है, तो टू प्लस ये माइनस फाइव है तो ब्रैकेट में माइनस फाइव। ठीक है, हमने सीखा है कि माइनस प्लस माइनस होता है, प्लस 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 होता है और प्लस माइनस माइनस होता है और माइनस माइनस प्लस होता है। अब इसमें क्या है, plus minus plus minus minus, तो हम इसमें हम माइनस करेंगे पावर्स को, तो सेवनटीन टू माइनस फाइव। अब ये छोटे में से बड़ा माइनस हो रहा है तो हम इसका आ जाएगा माइनस थ्री, सेवनटीन की पावर माइनस थ्री, और ये यहाँ पे माइनस में है तो हम पावर्स तो माइनस में होंगे नहीं, तो हम इसको माइनस को प्लस में लाने के लिए हम इसको हम ऐसे करते हैं वन अपॉन में सेवनटीन की पावर थ्री। यहाँ पे अगर कोई भी पावर हो जो माइनस में हो तो हम इसको ऐसे कर देते हैं, ठीक है, ऊपर वन और नीचे सेवनटीन की पावर थ्री आ जाएगी। ठीक है, अब सपोज हम लेते हैं फाइव की पावर टू माइनस सेवन। अब ये है, अब इसमें हमें पता है कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, हमारा फॉर्मूला लगेगा ए एम, यहाँ पर n is equal to A M N. वैसे ही ये फाइव है तो ये टू इंटू में माइनस सेवन हो जाएगा, तो ए एम इंटू में एन मतलब फाइव टू इंटू में minus seven is equal to five two seven जो फोर्टीन माइनस फोर्टीन। ठीक है, और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, मतलब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन में फाइव की पावर फोर्टीन। ये भी सही है और ये भी सही है। वैसे तो अगर आप ऐसे लिखेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, अब सपोज हमने ले लिया ट्वेंटी थ्री की पावर माइनस टेन ठीक है? और ट्वेंटी थ्री सेवन अब हमें पता है कि इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा। कौन सा लगेगा? ये वाला। ए एम अपॉन में A N is equal to अभी डिवाइड हो रहा है तो हम इसमें माइनस करेंगे तो ए एम माइनस एन ठीक है? वैसे ही ट्वेंटी थ्री कॉमन ले लिया पावर जब माइनस होगी माइनस टेन माइनस सेवन ठीक है? अब इसमें माइनस माइनस प्लस तो अब हमेशा साइन हमेशा ना बड़े का लगता है तो बड़े के साथ हमें क्या है? यहाँ पर माइनस टेन है, यहाँ पर बड़ा, टेन और सेवन में से टेन बड़ा है, वहाँ पे माइनस है तो हमें हमेशा माइनस का साइन लगेगा, जो बड़ा है, जो जिसके साथ जो साइन लग रहा है, वही साइन लगेगा। तो twenty three minus minus plus ten plus seven, seventeen, और साइन हमेशा बढ़ेगा तो माइनस सेवनटीन, ठीक है, हमारा आंसर आएगा ट्वेंटी थ्री माइनस सेवनटीन। अब हमने लिया सेवन माइनस थ्री, बीच में डॉट, और हमने लिया सपोज़ नाइन थ्री, ठीक है, चलो माइनस थ्री ले लेते हैं, ठीक है। तो हमें पता है कि इसकी फोर्थ फॉर्मूला लगेगा, क्या था? A M B M is equal to A B M, ये अलग अलग है सेवन और नाइन, तो उनको मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, और यहाँ पर है minus three minus three common, तो माइनस थ्री कॉमन आ गया, ठीक है। आपको ऐसा नहीं करना कि माइनस माइनस प्लस, जो लिखा हुआ है हम वही लिखेंगे। Minus three minus three common है तो माइनस थ्री ही आएगा। This is the answer. अब हम चलते हैं एक्सरसाइज वन पॉइंट सिक्स पे। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है फाइंड, ठीक है, find first sixty four one upon में टू। अब हमें इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें करना होगा प्राइम फैक्टराइजेशन।
हमने सीखा था प्राइम फैक्टराइजेशन सिक्सटी फोर लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है? अब एक किसके टेबल में आएगा? सबसे पहले टू के टेबल में। तो कितने पे? टू थ्री जा सिक्स और टू टू जा फोर। अब वैसे ही टू वन जा टू, कैरी वन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। सिक्सटीन कितने पे आता है? एट पे, तो टू एट जा, ठीक है? अब टू फोर जा, टू टू जा और ये टू वन जा, यहीं पर खत्म। अब ले लेते हैं कॉमन, टू इंटू में टू, टू कॉमन, ये कॉमन और ये कॉमन, तो वैसे ही टू एक कॉमन, दूसरा टू कॉमन और एट, ठीक है। अब हमें इसको सिक्सटी फोर को तोड़ना है, तो हमारा क्या आ रहा है एट। तो अगर हम एट का स्क्वायर लिखेंगे तो सिक्सटी फोर ही आएगा, तो हम लिख लेते हैं एट का स्क्वायर वन अपॉन में टू, ठीक है। अब हमारा, हमने पता है कि हमारी सेकंड फॉर्मूला क्या था, था ए एम एन, ठीक है। तो A eight two is equal to A M N, two into में वन अपॉन में टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू से टू कटा, हमारा आंसर आ गया एट, ठीक है। अब ऐसे ही हम सेकंड पार्ट करते हैं, थर्टी टू वन अपॉन में फाइव, प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं पहले तो। थर्टी टू टू में टू वन टू, कैरी वन, टू सिक्स ट्वेल्व, ठीक है, टू एट, टू का फोर और ये टू, ठीक है। अब कॉमन ले लेते हैं, टू टू कॉमन, ये टू कॉमन, ये एक टू बच गया, तो मतलब हम इन चा, इन पांचों को हम ऐसे ही मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू, थर्टी टू हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं टू की पावर फाइव, ठीक है, टू की पावर फाइव थर्टी टू ही होता है, तो हम इसको तोड़ दे थर्टी टू को, अगर हम थर्टी टू को तोड़ेंगे तो टू की पावर फाइव बन जाएगा, ठीक है। ये वन अपॉइंट में फाइव, सेकेंड फॉर्मूला लगाएंगे तो हमारा आ जाएगा टू फाइव इंटू में वन अपॉइंट में फाइव, फाइव से फाइव कटा, टू आ गया, ठीक है। अब ऐसे ही थर्ड पार्ट करते हैं, One twenty five one upon में थ्री। प्राइम फैक्टराइजेशन पहले करते हैं। हम साथ साथ प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड भी करते रहेंगे। अब ये ना तो टू के टेबल में आता है, ना थ्री के टेबल में आता है, ना फोर में आता है। ये जब फाइव में आता है तो हम फाइव से करेंगे। फाइव टू ज़ा टेन, टू कैरी फाइव फाइव ज़ा। अब ये फाइव फाइव तो फाइव इंटू में फाइव इंटू में फाइव वन ट्वेंटी फाइव तो हम लिख सकते हैं फाइव की पावर थ्री वन अपॉन में थ्री करेंगे तो सेकंड फॉर्मूले से तो फाइव थ्री इंटू में वन अपॉन में थ्री थ्री से थ्री कटा फाइव आ जाएगा। ठीक है, वो हो गया हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन। अब सेकंड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? फाइंड फाइंड ठीक है, अब हमारा फ़र्स्ट पार्ट क्या है? नाइन थ्री अपॉन में टू। अब अगर हम नाइन का प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड करेंगे तो थ्री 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 इंटू में थ्री, ठीक है, तो थ्री को की पावर टू अगर हम लिखेंगे तो नाइन आ जाएगा, ठीक है, तो थ्री की पावर टू थ्री अपॉन में टू, वही सेकंड फॉर्मूला लगेगा, तो थ्री टू इंटू में थ्री अपॉन में टू, टू से टू कटा, थ्री की पावर थ्री आ गई। अब थ्री इंटू में थ्री इंटू में थ्री क्या होता है? ट्वेंटी सेवन। तो ये है हमारा आंसर। अब ऐसे ही सेकंड पार्ट करते हैं हम। थर्टी टू टू अपॉन में फाइव। अब थर्टी टू को हमारा हमने निकाला था टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू, तो टू की पावर फाइव आ गई थी हमारी पिछले क्वेश्चन में, ठीक है, टू की पावर फाइव टू अपॉन में फाइव निकालेंगे बाहर तो टू फाइव इंटू में टू अपॉन में फाइव, फाइव से फाइव कटा इज इक्वल टू में टू की पावर टू, तो टू इंटू में टू हमारा क्या होता है? फोर, तो हमारा आंसर आ गया फोर। अब ऐसे ही थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट क्या कह रहा है? सिक्सटीन थ्री अपॉन में फोर, ठीक है, सिक्सटीन का प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड कर लेते हैं। सिक्सटीन टू एट जा टू फोर जा टू टू जा, ठीक है। अब टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू, यहाँ पर फोर है। अब हमें ऐसा कोई नंबर चाहिए होता है जो इससे कट जाए, तो टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू, टू की पावर फोर आ जाएगी, ठीक है।
वैसे ही थ्री अपॉन में फोर ऐसे करेंगे तो फोर इंटू में थ्री अपॉन में फोर ये कट जाएगा। तो टू की पावर थ्री अब टू इंटू में टू इंटू में टू हमारा क्या होता है? एट तो ये हमारा आंसर एट। अब ऐसे ही हम करते हैं fourth part one twenty five minus one upon में थ्री। वन ट्वेंटी फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड हमने करा था तो हमारा आया था फाइव इंटू में फाइव इंटू में फाइव ठीक है? तो फाइव की power three minus one upon में थ्री करेंगे तो फाइव थ्री इंटू में माइनस वन अपॉन में थ्री थ्री से थ्री कटा फाइव माइनस वन तो ये हम हमने पीछे सीखा था तो ये हमारा आ जाएगा वन अपॉन में five. This is the answer. अब हम ऐसे ही थर्ड क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा फ़र्स्ट पार्ट का कह रहा है कि सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई क्या कह रहा है? टू टू अपॉन में थ्री बीच में डॉट टू वन अपॉन में फाइव ठीक है? अब हमारा फ़र्स्ट फॉर्मूला था ए एम बीच में dot A N is equal to A M plus N वैसे ही यही है। डॉट का मतलब इंटू तो टू टू अपॉन में three into two one upon में five two common two upon में थ्री प्लस वन अपॉन में फाइव अब अगर हम प्लस करेंगे तो हमने सीखा है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन तो हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे टू को फाइव से, पहले हम लिख लेते हैं टू टू को फाइव से टू फाइव जा टेन बीच में प्लस का साइन तो प्लस अब वन को थ्री से थ्री वन जा थ्री थ्री फाइव जा फिफ्टीन ठीक है? तो two ten plus three thirteen upon में fifteen this is the answer अब हम सेकेंड पार्ट करते हैं। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है? वन अपॉन में थ्री की पावर थ्री सेवन वन अब इसमें क्या था, हमें इसको इससे मल्टीप्लाई करना था। जैसे ये थी हमारी equation A M bracket N is equal to A M into में N is equal to A M N वैसे ही इसमें हमें वन अपॉन में थ्री अब पावर्स को मल्टीप्लाई करना तो हम नीचे करेंगे, ठीक है? थ्री इंटू में सेवन इज इक्वल टू में वन अपॉन में थ्री की पावर थ्री सेवन जो ट्वेंटी वन तो हमारा आंसर ये है।
तब हम चलते हैं आगे। थर्ड पार्ट क्या हमारा कह रहा है कि इलेवन वन अपॉन में टू अपॉन में इलेवन वन अपॉन में फोर, ठीक है। अब हम, अब हम इसमें इसको माइनस करेंगे, हमने सीखा था, ठीक है। वन अपॉन में टू माइनस वन अपॉन में फोर इज इक्वल टू, अब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, टू को वन से पहले करेंगे इलेवन, पहले करेंगे फोर को वन से, फोर वन जा फोर माइनस टू वन जा टू, फोर टू जा eight is equal to eleven, four minus two, two upon eight, two को फोर से काटेंगे तो वन अपॉन में फोर इज इक्वल टू इलेवन की पावर वन अपॉन में फोर, दिस इज द आंसर। अब फोर्थ पार्ट का कह रहा है सेवन वन अपॉन में टू बीच में डॉट एट वन अपॉन में टू। हमारे फोर्थ फॉर्मूला क्या था, A M B M is equal to A B M. वैसे ही इसमें सेवन इंटू में एट हो जाएगा, ये डॉट मतलब एट, वन अपॉन में टू कॉमन, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, वन अपॉन में टू, तो दिस इज द आंसर। सो यहीं पर हमारी वन पॉइंट सिक्स एक्सरसाइज खत्म होती है, ठीक है। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, like, comment and share. Thank you.